Hello friends, welcome to my channel. चलिए आज इस पुरानी बैंगल्स से हम सुंदर सुंदर फेस्टिव सीज़न के लिए D I Y tea light candle holder बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे पुरानी बैंगल्स ले ली थी। इस तरीके से मेरी बैंगल पतली थी तो दो बैंगलों को मैं लेकर इस तरीके से ऊल इसके ऊपर लपेट दूंगी। देखिए सेम इसी तरीके से पूरे में मैं ऊल लपेटूंगी। आप जिस कलर का बनाना चाहते हैं उस कलर के ऊल को लपेट के इस तरीके की डिज़ाइन बना सकते हैं। और पूरे में लपेटने के बाद ये कुछ इस तरीके की दिखेगी। इसके ऊपर मैंने सिंपल गोटा पट्टी वाली जो लेस आती है उसे लगा दिया है। लगाने के बाद इसके ऊपर हम अलग अलग तरीके की कोई भी tea light candle holder जो आती है उसे लगा के अलग अलग डिज़ाइन की इसे हम रेडी कर सकते हैं। देखिए पहले इसे मैं इसके बीच में इस तरीके से लगा दूँगी और लगाने के बाद इसमें मैं दूसरे दूसरे फ्लावर्स लगा के इसे डिज़ाइन बनाऊंगी। यहाँ candle holder बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पुरानी चीज़ों का यूज़ किया है, जैसे कि बैंगल्स, सीडीज़ और गोटा पट्टी लेस, ये सब मेरे घर पे रखी हुई थी। ये सब फ्लावर इसी से ही मैंने पूरा रेडी किया और ये एकदम बिल्कुल मार्केट जैसी बन के रेडी हुई है। तो आप प्लीज़ पूरा वीडियो देखें। मैंने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट तरीके की candle holder बनाना दिखाया है, तो प्लीज़ इस तरीके से ये बन के रेडी हो गई है। इस तरीके की मैंने दो बनाई है। मैंने जितने भी यहाँ candle holder बनाए हैं वैसे सेट में बनाए हैं दो के, और सेकंड वाले के लिए मैंने इस तरीके की डबल कलर के ऊल से इसे लपेट लिया था। साइड में मैंने यहाँ मोती लगा दी थी। और ये जो गोटा पत्ती वाली लेस आती है इस तरीके की, तो छोटी बैंगल में मैंने इस तरीके से लगा के इसे अटैच कर दिया था। देखिए इस तरीके से मैंने इसमें अटैच किया है। ये जो मैंने बैंगल्स में मोती लगाई इस तरीके की वीडियोस मैं पहले भी बना चुकी हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी कि कैसे मैंने इसमें मोती को अटैच किया है, तो उसे आप देख के देख सकते हैं। इसलिए मैंने यहाँ डिटेल में ये वीडियो नहीं बनाई है, सिंपली मैंने इसमें दिखा दिया है कि इस तरीके की बैंगल बनाई। देखिए ये भी बन के रेडी है। ये काफ़ी इजी है और फाइव मिनट्स भी नहीं लगते इसे बनाने के लिए, तो आसानी से आप घर पर आराम से बना सकते हैं और मार्केट से आपको लेने की ज़रूरत नहीं, घर पर ही सुंदर से बन जाएगी और देखने में भी काफ़ी अच्छी लगेगी। मैंने यहाँ पे tea light candle holder का यूज़ किया है। अगर आपके पास ना हो तो आप सिंपली जो टी लाइट आती है उसे भी इसके ऊपर लगा सकते हैं, बाद में फिर उसे निकाल के आप दूसरी टी लाइट लगा सकते हैं। मेरे पास ये होल्डर रखी हुई थी इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है। देखिए, और फोर्थ के लिए मैंने यहाँ पे जो लोटस वाली जो एम डी एफ बोर्ड आती है उसका यूज़ किया है। इसके ऊपर सिंपली candle holder को लगा के इसे बना लिया है, ये देखिए। और अब इस नेक्स्ट वाले के लिए मैंने यहाँ पे सीडी जो ओल्ड सीडीज़ आती है उसका यूज़ किया है। इसके ऊपर मैं जो ये फोम सीट आती है स्टिकर वाली उसका यूज़ करूँगी और इसे इसके ऊपर चिपका दूँगी। अगर आपके पास स्टिकर वाली नहीं है तो सिंपल फोम सीट भी ले सकते हो, उसे बस फेविकॉल की हेल्प से आप चिपका दीजिए। लेकिन मेरे पास ये थी तो मैंने इसका यूज़ किया। सिंपली इसके ऊपर रख के इस तरीके से हम इसे चिपका देंगे तो ये काफ़ी आसानी से इसमें चिपक जाएगी। जो एक्स्ट्रा पार्ट हो गया उसे हम कट करके निकाल देंगे।
और निकालने के बाद जो ये बीच वाला जो होल है उसके लिए छोटा सा पार्ट हम कट करेंगे और कट करने के बाद जो सीडी का बीच वाला होल है इसमें चिपका देंगे। और पीछे की तरफ आप कलर भी कर सकते हैं, कलर करने से इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी हो जाएगी। और अब ऊपर वाले पार्ट में मैंने ये जो bangle रेडी की थी इसे हम चिपका देंगे। यहाँ सभी में मैंने ग्लूगन का यूज़ किया। ग्लूगन से आसानी से चिपक जाती है और निकलती नहीं और काफ़ी जल्दी ड्राई हो जाती है, तो आराम से हम इससे काम कर सकते हैं। और सिंपली इसमें जो भी डिज़ाइन आपको बनानी हो आप इसमें बना सकते हैं। यहाँ मैंने ट्रायंगल वाली जो गोटा पट्टी लेस आती है उसका यूज़ किया है साइड में लगाने के लिए। अगर इसके साइड में आप कलरफुल लेस लगाएंगे तो काफ़ी अच्छी लगेगी देखने में। मेरे पास ये गोल्डन थी तो मैंने इसी का यूज़ किया है, लेकिन येलो के ऊपर गोल्डन उतनी अच्छी नहीं लग रही। अगर कलरफुल लेस आप लगाओगे तो देखने में ये काफ़ी सुंदर लगेगी। तो इस तरीके से पूरे में मैं इसे लगा के इसे अटैच कर दूँगी। अटैच करने के बाद कोई भी फ्लावर आप इस पर लगा सकते हैं। फ्लावर लगाने के बाद इसका लुक काफ़ी इन्हेंस हो जाता है, देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। तो इस तरीके से फ्लावर मैं लगाऊंगी। यहाँ जो पोलन वाली फ्लावर आती है उसे मैं साइड्स में लगा रही हूँ और रोज़ फ्लावर मैं इसके सेंटर में लगा के इसे रेडी कर लूँगी। इस तरीके से आप भी इसे रेडी कर सकते हैं, देखने में ये काफ़ी अच्छी लगेगी। तो देखिए घर पर ही आप पुरानी चीज़ों से कितनी सुंदर सुंदर डी I Y बना सकते हैं बैंगल्स से। तो देखिए ये बन के रेडी है। कैसी लग रही है प्लीज़ वीडियो में बताएं। नेक्स्ट के लिए मैंने जो गोटा पट्टी वाली लेस थी उसे चूड़ी पर पूरा लपेट के इस तरीके से एकदम सिंपल इजी तरीके से इसे बना कर रेडी कर दिया है। चलिए अब सभी candle holder का फाइनल लुक देखते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you and bye.